नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज से मैं हिस्ट्री स्टार्ट कर रहा हूँ और रीज़न ये है हिस्ट्री स्टार्ट करने का क्योंकि मैं आप सब में एक इंटरेस्ट, एक जागरूकता पैदा करना चाहता हूँ कि आप खुद से पढ़ें और जब आप खुद में आपका इंटरेस्ट आता है तब उस चीज़ को पढ़ने का, उस चीज़ को समझने का अलग ही मज़ा होता है। आ, शायद आप में से किसी ने सर्च नहीं किया होगा कि कैसे किसी मूवी को देखें इंटरेस्ट बना के, कैसे किसी मूवी को कंप्लीट करें, कैसे किसी वेब सीरीज को कंप्लीट करने का मोटिवेशन लाएं, लेकिन आप सब सर्च करते हैं कैसे पढ़ने का मोटिवेशन लाएं। तो रीज़न ये होता है कि आप में वो इंटरेस्ट नहीं है, आप में वो क्यूरोसिटी नहीं है। तो इसलिए हिस्ट्री कर रहा हूँ। हिस्ट्री एक कहानी की तरह है, अगर आप फिल्में देखना पसंद करते हैं, कहानी सुनना पसंद करते हैं तो आप हिस्ट्री को भी ज़रूर पसंद कीजिएगा। तो उसके लिए तीन चार चीज़ें मैं स्टार्टिंग में बताना चाहता हूँ कि सक्सेस होने के लिए तीन चार चीज़ों को ध्यान रखिए। सबसे पहली बात है कि बहुत मिनिमम किताबें हों। एक हमारे सर थे, उन्होंने बड़ी अच्छी बात कही थी कि हम लोग कलेक्टर बनने की जगह बुक कलेक्टर बन जाते हैं और बुक को कलेक्शन स्टार्ट कर देते हैं, मटेरियल का कलेक्शन स्टार्ट कर, कर देते हैं। तो मिनिमम बुक रखिएगा। आ, एक जिससे मैंने पढ़ा था स्पेक्ट्रम है और दूसरा है एस के पांडे साहब की किताब। ये दो किताब सफिशियंट है Modern History के लिए। उसके बाद है previous year question. Previous year question एक ऐसा चीज़ है जो कि एक आपको बाउंड्री डिफाइन कर देता है कि सवाल यहीं से पूछे जाते हैं, क्योंकि सिलेबस तो है everything under the sun is syllabus, लेकिन अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को आप रेगुलरली देखेंगे, जैसे कि वीक में मैं चाहता हूं कि आप तीन से चार बार प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देखें, उससे आपको आइडिया लग जाता है कि कहाँ कहाँ सवाल पूछा जाता है। जो कमेटी सवाल सेट करती है वो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को फॉलो करती है कि कहाँ कहाँ सवाल पूछे गए हैं, और वो वो भी सवाल वो लोग ऑलमोस्ट 90% सवाल उसी एरिया से पिक करती है। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे आप बहुत ज़्यादा फोकस करेंगे। उसके बाद तीसरी जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है प्रैक्टिस। प्रैक्टिस मैं इसलिए कहता हूँ क्योंकि प्रैक्टिस ही एक ऐसी चीज़ है जिसने मुझे सक्सेस दिलाया एक साल की तैयारी में। तो लोग पढ़ने पे ज़्यादा फोकस करते हैं, किताबें पढ़ते रहते हैं, प्रैक्टिस कम करते हैं। आप प्रैक्टिस कीजिए। प्रैक्टिस के लिए भी घटना चक्र की किताब है हिस्ट्री की, बहुत ही सफिशिएंट किताब है और जितने लोगों ने उसको फॉलो किया है मेरी बात को मान के, वो सभी सक्सेसफुल हुए हैं। चौथा चीज़ है कि जब आप सॉल्व कर रहे हैं घटना चक्र से या किसी प्रैक्टिस से या प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से प्रैक्टिस कर रहे हैं, जो सवाल आपका नहीं बनता उसको आप नोट डाउन करेंगे एक या दो लाइन में कि ये सवाल था और उसका ये जवाब है, रीजन ये है। तीन चार चीज़ें मैं अपना भी नोट्स आपको शेयर करूंगा और वो आप नोट करते जाएंगे रैंडम ऑर्डर में, ये नहीं कि सिलसिलेवार ढंग से। वो आपका एक ऐसा नोट्स बनेगा जो एग्जाम से पहले आपको रिवाइज करना है। इस चीज़ को आप जरूर करेंगे। अगर आप नोट नहीं करते हैं, एक बार फिर मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि अगर आपने 10 क्वेश्चन सॉल्व किया, दसों आपसे बन गया, तो कोई अच्छी अचीवमेंट नहीं है, क्योंकि आपने कुछ नया नहीं सीखा, जो आप जानते थे आपने उसी को रिपीट किया है।
लेकिन अगर आप 10 क्वेश्चन बना रहे हैं और 10 में से 9 आपसे नहीं बना है प्रैक्टिस के दौरान, तो ये खुशी की बात है कि 9 ऐसे सेक्टर्स हैं, 9 ऐसे टॉपिक्स थे जो आपने आज तक नहीं कवर किया था, वो आप आज कवर कर रहे हैं। तो उसको कैसे रिटेन करेंगे? रिटेन करने का वही तरीका है कि आप उसको नोट डाउन कर लें अपने एक डायरी में या नोटबुक जो आपने बनाया है, मोटा सा नोटबुक लें और उसमें लिख लें कि ये क्वेश्चन था, इसका ये आंसर है और ये रीजन है, दो लाइन से तीन लाइन में बस। मैं अपना नोट्स आपको शेयर करूंगा। और सबसे लास्ट है पांचवा, कंसिस्टेंसी। कंसिस्टेंसी बहुत ज़रूरी है। आप रेगुलर पढ़ें। रेगुलर, रेगुलर का मतलब है कि आप ब्रेक नहीं लें। आज तीन दिन आप बारह पंद्रह घंटे पढ़ते हैं, फिर दो तीन दिन आपका मोटिवेशन ख़त्म हो जाता है, फिर आप कुछ और करने लगते हैं, सोचते हैं नहीं यार पढ़ाई में नहीं होगा। आप डे वन में ही चाहते हैं कि आपको सफलता मिल जाए और सफलता नहीं दिखती है तो आप फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, फिर लगता है कि नहीं यार कोई और ऑप्शन नहीं है, फिर तैयारी पे आते हैं। तो वो कंसिस्टेंसी आप ब्रेक करेंगे तो आप कभी सक्सेसफुल नहीं होंगे। तो आप एक ठान लें कि नहीं मैंने अपना गोल बनाया है। मैंने एक एग्जाम्पल दिया था कि जब आप दिल्ली से पटना की तरफ गाड़ी से बढ़ते हैं तो आपको एक घंटे बाद, दो घंटे बाद, तीन घंटे बाद, छः घंटे बाद, नौ घंटे बाद तक पटना नहीं दिखता है। पटना कब दिखता है? जब आप पटना पहुंच जाते हैं तभी दिखता है। तो अगर आप उस तरीके से करेंगे कि आप निकले हो और आपको पटना दिख जाए, नहीं दिखा तो आप छोड़ेंगे नहीं यार गलत रास्ते पर जा रहे हैं, हम पटना नहीं बॉम्बे चलते हैं। फिर बॉम्बे भी जाइएगा वो भी आपको नहीं दिखेगा दो तीन घंटे तक या पाँच घंटे तक, जितना रास्ता है। पटना आपको तभी दिखेगा जब आप पटना में एंटर कर जाएंगे। तो वैसे ही आपको सफलता तभी दिखेगी जब आप सक्सेसफुल, जब आपका रिजल्ट आ जाएगा। ऐसा नहीं होता है कि अलग से कुछ आ, वो इशारे मिलने लगते हैं भगवान की तरफ से। तो इसलिए उस चीज़ को कंसिस्टेंसी करके रखें कि डिटरमाइन कर लें कि मुझे इतने दिन तक पढ़ना है, उसके बाद ही आप अपनी पढ़ाई दूसरा डिसीजन लेंगे। तो ये पांच चीज़ें हैं, फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ। मिनिमम किताबें होनी चाहिए आपके पास। Previous year question master stroke है, रामबाण है, उसको आपको रिपीट करते रहना है। किसी भी पब्लिकेशन का किताब खरीद के लिए आइए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का, जो भी टॉपिक पढ़ रहे हैं, और बार बार पलट के देखिए। तीसरा है प्रैक्टिस, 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 और ये है कि practice makes a man perfect करके है, तो वो सही बात कही गई है। चौथा है आपको अपना जो क्वेश्चन नहीं बन रहा है उसको नोट डाउन करना है। और पांचवा है कंसिस्टेंसी। इस पांचों चीज़ों को आप कहीं ना कहीं ज़रूर लिख लें और उस पांचों को आप डेली देखेंगे कि ये चीज़ पे मुझे ध्यान रखना है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले Modern History से स्टार्ट करते हैं। Modern History में मैं एक ऐसा टॉपिक चुन रहा हूँ कि आ, कैसे हमारे यहाँ ब्रिटिशर्स आए। आ, बहुत रात हो चुकी है तो इसलिए मैं थोड़ा सा टायर्ड फील टायर्ड हूँ, तो उस चीज़ को इग्नोर कीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं। आ, मैं इस टॉपिक को इंटरेस्टिंग बनाना चाहता हूँ, तो मैं इसलिए बताता हूँ कि जैसे आपने सबने लगान मूवी देखी है, तो लगान तो आपने वहाँ से देखी कि जब वो अंग्रेज़ भारत आ जाते हैं, लेकिन अंग्रेज़ भारत पहुँचे कैसे, उस चीज़ की मैं बात बता रहा हूँ। तो बात है यूरोप में आपको इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट जब थोड़ा थोड़ा स्टार्ट हुआ, रेनेसां आया वहाँ पे, मतलब क्या हुआ था कि जो पुराने जो सोच थी उससे लोग बदले, थोड़ा सा एडवांसनेस आया। तो एडवांसनेस जब आता है तो लोग को क्या मन में क्यूरियोसिटी होती है कि हम एक्सप्लोर करें। तो यूरोप में मसाले जाते थे किसी दुनिया के किसी कोने से और वो उनको पता नहीं था। तो उन्होंने क्या किया कि अपने यहाँ से जो ट्रैवलर्स होते हैं या फिर एक्सप्लोरर्स होते हैं उनको उन्होंने तैयार किया और भेजना स्टार्ट किया कि जाओ भाई देख के आओ कि कहाँ से है। तो वो ऑलमोस्ट एक ही समय था जब पूरे यूरोप से, क्योंकि यूरोप सबसे पहले आ, उस एडवांसनेस के स्टेज पे आया था कि जब उनकी बेसिक ज़रूरतें पूरी हो चुकी थी और वो चाह रहे थे कि एक्सप्लोर करना और दूसरे डायमेंशंस को कवर करना। आ, तो उस सिलसिले में सबसे पहले स्पेन के क्रिस्टोफर कोलंबस निकलते हैं भारत की खोज में और वो यू अमेरिका की खोज कर बैठते हैं, क्योंकि वो घूमना था नक्शे में इस तरफ और घूम जाते हैं उस तरफ। तो वो उन उन्होंने अमेरिका की खोज की। क्रिस्टोफर कोलंबस स्पेन के थे। आ, ये चौदह सौ बानवे में हुआ। उसके बाद चौदह सौ अंठानवे में वास्को डिगामा पुर्तगाल के थे, वो भारत की खोज में निकले। भारत की खोज में जब यूरोप से निकलते हैं तो वो अफ्रीका के पास आए और वो इतने थक चुके थे कि उनको ज़मीन दिख नहीं रही थी, तो वहाँ पे जहाँ रुके वो उसको केप ऑफ गुड होप कहते हैं। फिर वो उसके बाद वहाँ से निकलते हैं और वो पहुँचते हैं भारत के सबसे दक्षिणी कोने पे और जगह का नाम होता है कालीकट। अब इसको याद करने का मैं तरीका बताता हूँ। जब भी किसी चीज़ की डाउनफॉल स्टार्ट होता है तो उल्टी गिनती स्टार्ट हो जाती है। तो वैसे आप उल्टी गिनती में ध्यान रखिएगा कि नौ आठ सात करके उल्टी गिनती स्टार्ट होती है। तो वास्को डी गामा के आने के बाद ही यूरोपियंस भारत में आए, अंग्रेज भारत में आए और भारत जो सोने की चिड़िया थी वो कंगाल हो गई। तो कैसे उल्टी गिनती स्टार्ट हुई, इसलिए नौ आठ, तो वास्को डी गामा भारत आए थे चौदह सौ अंठानवे में। अब आप इस चीज़ को कभी नहीं भूलिएगा, उल्टी गिनती स्टार्ट हुई थी उनके बाद। एक और इंटरेस्टिंग बात बताना चाहता हूँ कि लोग बोलते हैं कि वास्को डी गामा ने भारत की खोज की, तो क्या चौदह सौ अंठानवे से पहले भारत नहीं था? भारत था। यहाँ एक छोटा सा वो है कि वास्को डी गामा ने भारत के समुद्री रास्ते की खोज की। जैसे कि आपके शहर में कोई समझ लीजिए रेलवे स्टेशन है और एक लंबा रास्ता है, आप एक शॉर्टकट रास्ता खोज देते हैं, तो इसका ये मतलब नहीं कि आपने स्टेशन को खोजा है, रेलवे स्टेशन पहले से था, आपने उस रास्ते को खोजा। तो वास्को डी गामा ने यूरोप से भारत के समुद्री रास्ते को खोजा था। जब चौदह सौ अंठानवे में वास्को डी गामा इंडिया पहुंचने वाले थे तो उस समय क्या हुआ कि जब वो इंडिया के आसपास पहुंचे तो वो थोड़ा सा रास्ता भटक गए थे। तो उनकी मदद एक गुजराती नाविक, वहाँ पे वो अपना गुजराती नाविक अपना मछली उछली पकड़ रहा था, अहमद मजीदी नाम था उनका, उन्होंने उनकी मदद की। जब वो पहुँचे वहाँ पे कहाँ पहुँचे वो? कालीकट। कालीकट कैसे याद करेंगे आप कि उसके बाद से भारत के काले दिन शुरू हो गए, काली रातें शुरू हो गई, तो कालीकट पे पहुँचे थे। और वहाँ के जो शासक थे जमोरिन, उनको बड़ा अच्छा लगा कि कोई विदेशी आया है, तो उन्होंने उसको उन्होंने बड़ा धूमधाम से स्वागत किया। तो आपको तीन फैक्ट्स यहाँ से आपको याद करने हैं। कौन? चौदह सौ अंठानवे में वास्को डी गामा भारत आते हैं। कहाँ पे आते हैं? कैलिकट में आते हैं। कहाँ उस समय शासक कौन थे? जमोरिन शासक थे। किसने उनकी नाविक ने मदद की थी? तो अहमद मजीदी ने उनकी मदद की थी। फिर इसके बाद और भी जो यूरोपियन है वो लोग भारत आना स्टार्ट कर देते हैं। उसको याद करने का एक तरीका है निमोनिक्स जो मैंने बनाया था। पूरी अंडे फ्रेश नाश्ता में हम लोग खाते हैं। क्या नाश्ता में खाते हैं हम लोग? पूरी अंडे फ्रेश, ठीक है, याद रखिएगा, पूरी अंडे फ्रेश खाना है, बासी नहीं खाना है। तो पू से क्या होता है? पुर्तगाल। ड से क्या होता है? डच। अंडे में अन से होता है अंग्रेज, डे से होता है डैनिश अंडे, और फ्रेश का मतलब होता है फ्रेंच। तो ये पांच यूरोपियन कंट्रीज हमारे भारत आई थी। कैसे याद करेंगे? पूरी अंडे फ्रेश, पुर्तगाल, डच, अंग्रेज, डैनिश और फ्रेंच। किस ऑर्डर में आए थे, कब कब आए थे, इसको भी नोट कर लीजिए। पुर्तगाल का मैंने बता दिया चौदह सौ अंठानवे, उल्टी गिनती स्टार्ट हो गई थी सबसे पहले वास्को डी गामा के आने के बाद से, चौदह सौ अंठानवे, ये आप नहीं भूलेंगे। उसके बाद डच 1605 में आए, अंग्रेज 1608 में आए, डैनिश जो आए 1620 में आए और फ्रेंच सोलह सौ अड़सठ में आए। अब एक सवाल और आता है कि सबसे लास्ट कौन थे भारत छोड़ के जाने वाले? आप गेस करेंगे सबसे लास्ट कौन थे? सबसे ज़्यादा लोग इंग्लिश कंपनी या अंग्रेज पर टिक लगाते हैं, इस वो जवाब गलत है। सही जवाब है पुर्तगाल, 1961 में गए थे। इस चीज़ को नोट कर लीजिएगा, सबसे लास्ट में पुर्तगाल 1961 में गए थे। डच कब गए थे? डच सत्रह सौ उनसठ में गए थे। अंग्रेज कब गए थे? अंग्रेज उन्नीस सौ सैंतालीस में गए थे। डैनिश कब गए थे? 1745 में गए थे। और फ्रेंच उन्नीस सौ चौवन में गए थे, 1954। ठीक है, ये ऑर्डर याद रखिएगा। इस डेट को अपने खुद से निमोनिक्स बना के याद कर लीजिएगा। इंग्लिश का सबको पता ही है कि इंग्लिश कंपनी कब यहाँ से गई थी, जब देश हमारा आज़ाद हुआ था उन्नीस सौ सैंतालीस। दो कंपनियां उसके बाद तक थी, उन्नीस सौ चौवन में फ्रेंच गए थे और उन्नीस सौ इकसठ में पुर्तगाल गए थे। ठीक है, किस योजना मिशन के तहत पुर्तगाल को हटाया गया था, आप लोग कमेंट में रिप्लाई कीजिएगा। अब जब कोई कंपनी यहाँ आती है तो वो क्या करते हैं, अपने लिए रहने के लिए गेस्ट हाउस टाइप का बनाती है। उसको उन्होंने शुरू के दौर में कंपनी का फैक्ट्री कहना स्टार्ट किया। ठीक है, फर्स्ट सेंटर या फर्स्ट फैक्ट्री। तो वो चौदह सौ अंठानवे में आए पुर्तगाल, तो उनकी जो पहली कंपनी सेटल हुई वो कोचिन में उन्होंने बनाई 1503 में। ठीक है, चौदह सौ अंठानवे में आने के बाद 1503 में उन्होंने अपनी पहली फैक्ट्री सेटअप की या पहला सेंटर बनाया 1503 कहाँ पे? कोचिन में। फिर दूसरी जो कंपनी थी डच, पूडी डच। डच का मतलब क्या हुआ? डच आए थे आपको कब? 1605 में, और 1605 में उन्होंने मछलीपट्टनम में अपना पहला सेंटर बनाया। तीसरी कंपनी थी इंग्लिश कंपनी, जो कि हम अंग्रेज भी इसकी पूरी अंडे में। तो इंग्लिश कंपनी कब आई थी? 1608 में आई थी और 1611 में उन्होंने भी अपना मछलीपट्टनम में ही कंपनी बनाया। डैनिश कंपनी जो 1620 में आई थी 1620 में ही उन्होंने ट्रैंक्विन में अपना पहला कंपनी बनाया और फ्रेंच कंपनी जो सोलह में आई थी, उन्होंने सूरत में सोलह में बनाया। एक चीज़ आप देखिएगा, जो भी कंपनियाँ जो थी, जिनका पहला सेंटर बना था, वो कहाँ पे बना था? उनका जो था, भारत के कोस्टल एरिया में बना था। केरला में बनेगा या आंध्र प्रदेश में बन रहा है या सूरत में बन रहा है तो ये कोस्टल एरिया में बन रहा है। तो एक सवाल एक और आया था एग्ज़ाम में, उन्होंने तीन ऑप्शन ऐसे दिए थे कि जो कि सर इंडिया के अंदर के हिस्से हैं और एक वो कोस्टल था। तो आप ऐसे में अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जब भी वो बनाएँगे कोस्टल बनाएँगे, क्यों? क्योंकि उनको आने जाने में आसानी होगा। वो अपने नाव से उतरेंगे और अपनी जो जो भी उनका गेस्ट हाउस है या फैक्ट्री है या होटल समझ लीजिए, उसमें आसानी से जा सकते हैं। तो इससे भी आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं। आ, जैसा कि मैंने बताया कि जब यूरोपियन भारत में आना स्टार्ट करते हैं तो वो अलग अलग देशों की खोज करते हैं। सिर्फ ऐसा नहीं होता है कि भारत की और अमेरिका की खोज होती है। चौदह सौ बानवे में क्रिस्टोफर कोलंबस जो कि स्पेन के थे, उन्होंने अमेरिका की खोज की। चौदह सौ अंठानवे में वास्को डी गामा जो कि पुर्तगाल के थे, उन्होंने भारत की खोज की। 1642 में डच के एबल टैस्मान ने न्यूजीलैंड की खोज की। याद रखिएगा, न्यूजीलैंड और तस्मानिया दोनों की खोज तस्मान ने की थी और 1770 के ब्रिटेन के जेम्स कुक ने ऑस्ट्रेलिया की खोज की थी। ये चीज़ याद रखिए, कभी-कभी इस पर भी सवाल कई स्टेट सिविल सर्विसेज द्वारा पूछा गया है। अब हम स्पेशली वास्को डी गामा की बात करते हैं कि वो कब इंडिया आए, उस समय क्या सिचुएशन था। तो हेनरी द नेविगेटर नाम के प्रिंस थे वहाँ पे, उनका नाम भी नेविगेटर है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा एक्सप्लोरर थे। उन्होंने वास्को डी गामा से बात किया, एक कंपनी सेटअप की, कंपनी का नाम भी याद रखिए उस्तादो द इंडिया। सारे उस्ताद मिलके उस्तादो द इंडिया नाम की कंपनी उन्होंने सेटल की चौदह सौ अंठानवे में। वास्को डी गामा इंडिया आते हैं, इंडिया में वो मसाला खरीद के ले जाते हैं, गोल मिर्च खरीदते हैं, इस पर भी ध्यान दीजिएगा। और जब जाते हैं तो उनको साठ गुना प्रॉफिट होता है। प्रॉफिट होने के बाद वो दोबारा इंडिया आ जाते हैं 1502 में, फिर यहाँ आके बिजनेस करते हैं, सारा सामान खरीदते हैं। जब यहाँ दूसरी बार जब आते हैं तब उनको लगता है कि नहीं, हमारे पास यहाँ पे इंडिया में एक फैक्ट्री होनी चाहिए। फैक्ट्री का मतलब क्या होता है, ऐसा नहीं कि कुछ बनाने की कारखाना, वो चाहते हैं कि एक हमारा एक ऑफिस होना चाहिए, गेस्ट हाउस होना चाहिए, जब हम आए तो आराम से हमारे लिए रूम रहे रेडी। तो उन्होंने अपना जो पहला कंपनी जो पहला जो उन्होंने सेटअप बनाया 1503 में बनाया, कैलिकट में बनाया। जब 1503 में उन्होंने कंपनी यहाँ पे बना दी, तब यहाँ पे लोग लगा कि मिस मैनेजमेंट हो रहा है। मिस मैनेजमेंट का मतलब क्या होता है कि सब लोग अपनी मनमानी कर रहे हैं, जब ये लोग चले जाते हैं तो वो आराम से, क्योंकि देखने वाला कोई मालिक तो था नहीं, तब उन्होंने यहाँ पे स्टार्ट किया गवर्नर्स को बैठाना। गवर्नर्स मतलब एक मैनेजर, सुपरवाइज़र टाइप का। तो पहले जो सुपरवाइज़र यहाँ पे आए थे वो थे फ्रांसिस अल्मीडा। इसको याद करने का तरीका मैं बताता हूँ। तीन गवर्नर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहले थे अल्मीडा, दूसरे थे अल्फांसो अल अल्बुकर्की, ठीक है, और तीसरे थे नीनो द कुन्हा। याद रखिए सबसे पहले अलमीरा आता है घर में, अलमीरा में उसके बाद कपड़े रखते हैं तो बुरखा रखते हैं, तो अल्बुकर्की वहाँ से आ गया। और जब बुरखा रख देते हैं तो फिर कुन्हा बनना मतलब घर घर परिवार और बढ़ना स्टार्ट हो जाता है। तो सबसे पहले अलमीरा, अलमीरे में क्या रखेंगे हम लोग, बुरखा। और बुरखे के बाद क्या होगा, कुन्हा अपना मतलब घर वर बनाना स्टार्ट करेंगे, परिवार बढ़ना शुरू होगा, ठीक है। तो अलमीरा जो आए, और उसके बाद एक और सवाल आता है कि कौन था पहला गवर्नर और कौन था रियल गवर्नर, जो रियल फाउंडर। तो रियल फाउंडर हम लोग कहते हैं अल्फांसो अल्बुकर्की को। क्यों? क्योंकि उन्होंने बीजापुर के जो महाराज थे उनको जंग में हराया था। हराने के बाद से क्या हुआ था कि इंडिया में आ, उनका पकड़ बनना शुरू हुआ था, ठीक है। तो पहले जो रियल फाउंडर थे वो कौन थे, अल्फांसो द अल्बुकर्की. लेकिन जो सीरियल ऑर्डर में पहले थे वो थे आपको फ्रांसिस अल्मीडा। फ्रांसिस अल्मीडा की एक सबसे अच्छी बात क्या थी, उन्होंने ब्लू वाटर पॉलिसी स्टार्ट की थी। ब्लू वाटर पॉलिसी क्या होता है? ब्लू वाटर पॉलिसी का मतलब ये होता है कि हम समुद्री रास्ते पे अपना कंट्रोल बनाना स्टार्ट करेंगे। ज़मीन पे तो कंट्रोल आप जानते हैं, लेकिन समुद्री रास्ते पे कंट्रोल बनाना आपको फ्रांसिस अल्मीडा द्वारा शुरू किया गया था। और तीसरे थे Nino the Cunha. Nino the Cunha ने क्या किया था, गोवा को अपना राजधानी बनाई थी। जब वो इंडिया पहुंचे थे तो वहाँ दिल्ली सल्तनत में कौन थे, सिकंदर लोधी यहाँ पे आपको राज कर रहे थे। तो आज के लेक्चर को हम लोग इतना ही रहने देते हैं। कैसा लगा आप ज़रूर मुझे फीडबैक दीजिएगा, क्योंकि आपके फीडबैक से ही मैं आगे कंटिन्यू करूँगा, क्योंकि कैसा टीचर हूँ मैं, कैसा पढ़ा रहा हूँ मैं, तो ये आपके फीडबैक पर ही डिपेंड करता है। तो अगर अच्छा फीडबैक रहेगा तो इसको और आगे कंटिन्यू करेंगे। चलिए फिर बहुत जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।